पंद्रा जून दो पहर दो बजे गल्वान घाटे हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर्थ देखे वहां और भी है परवतो पर उस दिन फॉजी कमांडो अकेले में थे दुश्मन सैनिकों ने गिते पत्थरों की आज लेकर फॉजी यूनिट पर थवा बोल दिया कबिन बेस का स्कॉर्ट थी का भार के शेंटर घुस पैटियों से सामना हुआ स्कॉर्ट थी का दुश्मन उसे सामना हुआ वो थे भूस खलन से गिरे पत्थर और चट्टा और अंधेरा चा गया छे घंटे बाद जब लेटनेंट सिंखी आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बौचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोट आई थी एहमद, धिलो, रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारती असेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी, मैं ऐसा होने ही नहीं दूगा बहादुरी, भाहिचारे और भारत के लिए फौजी खर नहीं है झाल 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 झाल